मेरे पति के एक्सीडेंट के बाद मैं काफ़ी अकेली पड़ गई थी। वह पूरा दिन बेड पर ही लेटे पड़े रहते थे और कुछ कर भी नहीं पाते थे, तो ऐसे में मेरी ज़िंदगी एकदम से नीरस हो गई थी और मैं कई महीनों की प्यासी मछली की तरह तड़प रही थी। एक दिन मेरे एक रिश्तेदार का लड़का विराट हमारे घर देखभाल करने के लिए रहने आया। मैं बच्चा समझकर उसे अपने पास ही लेता लेती थी, पर एक दिन उसने हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आज की हमारी इस manmohak kahani में। मेरा नाम सुनीता है, मेरी उम्र कुछ 26 साल के करीब होगी। पाँच महीने पहले मेरे पति उमेश का एक्सीडेंट हो गया था और उसे एक्सीडेंट होने की वजह से काफ़ी गंभीर चोटें आ गई थी। वह पूरा दिन एक कमरे में ही पड़े रहते थे और चलने फिरने में भी असमर्थ थे और वह बेड पर ही पड़े रहते थे। उनके एक्सीडेंट के बाद मैं अपने घर में एकदम अकेली पड़ गई थी, तो उनकी देखभाल करने के लिए गांव से एक मेरे पति के रिलेशन से एक लोग को बुलाया गया था। एक दिन मैं घर में बैठी थी कि तभी मेरे घर पर कोई आता है और दरवाजे की घंटी बजाता है। मैंने जाकर दरवाज़ा खोला तो देखी कि मेरे दरवाजे पर एक जवान लड़का खड़ा था। तो मैंने उससे पूछा कि कौन हो और क्या बात है, तो उसने वहीं खड़े खड़े दरवाजे के बाहर से ही अपना परिचय बताया। वह बोला, आंटी जी, मेरा नाम विराट है। और उसने अपने पिताजी का नाम बताया और कहा कि मैं रामपुर से आया हूँ, पापा ने बताया होगा फ़ोन पर। फिर मुझे तुरंत याद आया और मैंने कहा, अरे मैं तो भूल ही गई थी। मैंने उससे कहा, अंदर आ जाओ। और इतना कहकर मैंने दरवाजे खोले और विराट संकोच करता हुआ अंदर आया। वह बोला, आंटी जी, मैं आज ही यहाँ आया हूँ। आपको बहुत पहले वही शादी में देखा हुआ था। जब आपकी शादी हुई थी तो तब मैं स्कूल में पढ़ रहा था। अब मैं कॉलेज की पढ़ाई कर रहा हूँ और यह लीजिए, मम्मी पापा ने यह सामान आपके लिए भेजा है। और इतना कहकर उसने मुझे एक बैग पकड़ा दिया और उस बैग से ताज़ा फलों, सब्जियों और अचार वगैरह की बड़ी ही अच्छी खुशबू आ रही थी। मैंने खुशी से thank बोलकर बैग ले लिया। फिर उसे चाय नाश्ता कराई। इसी बीच मैंने जोर देकर उससे कहा, तुम्हें यहाँ अब तब तक रहना होगा जब तक तुम्हारे अंकल की तबीयत पूरी तरीके से ठीक न हो जाए। मैं तुम्हारे पापा को कह चुकी हूँ और तुम्हें यहाँ सब कुछ मिल जाएगा और कोई दिक्कत नहीं होगी रहने में। तुम बस अपनी पढ़ाई लिखाई पर ध्यान देना और थोड़ा अपने अंकल को संभालने में मेरी मदद कर देना। विराट यह सुनकर बस एक बार में ही मान गया और मुझे महसूस हुआ कि वह मन ही मन बहुत खुश हुआ, मानो इसी बात को सुनने के लिए बेचैन था। फिर वह जल्दी से अपना सारा सामान जो उसने बाहर रखा था झट से अंदर ले आया।
उसे मैंने एक कमरा बताया और पूरा दिन विराट बस अपना कमरा ठीक करता रहा। कुछ ही देर बाद वह यहाँ हम लोग के साथ घुल मिल गया था, मगर उसका दिल यहाँ इतनी जल्दी लग जाएगा ये मैंने सोचा ही नहीं था। फिर मैंने विराट को अपने पति उमेश से मिलवाया। विराट यह सोचकर हैरान रह गया कि अंकल जी तो एकदम से बेड पर ही पड़े हैं, तो कैसे और काम करते होंगे। उसे महसूस हो रहा था कि जैसे इस घर में आंटी के अलावा कोई और है ही नहीं। फिर मैंने विराट को टोकते हुए कहा, दरअसल बात यह है कि इनका एक बहुत ही भयानक एक्सीडेंट हुआ था और तब से यह बेड पर ही पड़े रहते हैं। यह दिन भर तो सोते रहते हैं और रात भर जागते रहते हैं, मगर कल से वह दिन भर और रात भर सोते ही रहे। मेरे दिन कुछ ऐसे ही गुजर रहे थे। मैं विराट के आने से बहुत खुश थी। दो लोगों की वजह से सुनसान घर में कुछ रौनक से आ गई थी। विराट स्वभाव का काफी अच्छा था और मेरा बहुत ख्याल भी रखने लगा था। एक रोज की बात है कि मैं घर में काम कर रही थी और गाने गुनगुना रही थी, तभी विराट रसोई में आकर मेरा हाथ बटाने लगा। मैं हंस कर बोली, विराट तुम अभी बच्चे हो, तुम्हारा काम है पढ़ना और तुम अपनी पढ़ाई पर ज्यादा ध्यान दो। तुम ये सब काम मत करो, मैं कर लूंगी। जवाब में उसने कहा, हाँ आंटी, पढ़ना तो मेरा काम ज़रूर है, मगर मैं इतना भी बच्चा नहीं हूँ, मैं पूरे बीस साल का हो गया हूँ। मैंने आश्चर्य से विराट की ओर देखा तो वह बोला, हाँ आंटी, मैं अब कॉलेज में पढ़ता हूँ, अब मैं बच्चा नहीं रह गया। यह सुनकर मैं बिल्कुल चुप हो गई। और एक दिन बातों ही बातों में विराट मुझसे मेरे पति उमेश के बारे में पूछने लगा कि आंटी, यह एक्सीडेंट कब और कैसे हुआ था। मैंने मायूस होकर कहा, पहले वह एक्सीडेंट से पहले बिल्कुल ठीक थे और घर से बाहर तक सारे काम वह अकेले ही देख रहे थे। सब अच्छा चल रहा था और हम हंसी खुशी एक साथ रह रहे थे। फिर एक दिन कुछ ऐसा हुआ कि जब वह कंपनी से काम करके वापस घर लौट रहे थे तो रास्ते में उनको किसी गाड़ी ने टक्कर मारी और एक्सीडेंट हो गया। उस एक्सीडेंट के बाद से हमारी ज़िंदगी और घर के हालात दोनों ही बहुत ही ख़राब हो गए। उनको पैरों पर काफ़ी चोट आई है, सब इलाज कर लिया है, पर वह अभी भी चल नहीं पाते हैं। फिलहाल तो उन्हें दो कदम चलने में भी परेशानी होने लगती है, इसलिए वह ज़्यादातर अपने कमरे में ही रहते हैं। सप्ताह में तीन दिन डॉक्टर आता है और बाकी समय में वह फिल्में देखते हैं और किताबें पढ़ते हैं। डॉक्टर ने कहा है कि समय लगेगा, पर वह धीरे धीरे ठीक हो जाएंगे और आराम से चलने लगेंगे। विराट ने यह सुनकर उनकी तरफ देखा। वह जानता था कि हमारी शादी को मुश्किल से तीन साल ही हुए थे। वह बोला, आंटी जी, आपकी शादी को तकरीबन तीन साल ही हुए हैं ना? मैं बोली, हाँ, तीन साल हो गए हैं। वह बोला, मुझे भी याद है आंटी, उस समय मेरे दसवीं के पेपर चल रहे थे, इसीलिए मैं आपसे मिल भी नहीं पाया था। एक बार आपको देखा था, आप पापा के पास कुछ खाने को लेकर आई थी। मैंने कहा, हाँ हाँ, तब मेरी नई नई शादी हुई थी और मैं उनको मिठाइयाँ खाने के लिए देने आई थी, क्योंकि इसके बाद मैं यहाँ चली आई थी। दिन गुजरते रहे और विराट को हमारे यहाँ रहते तीन महीने हो गए थे। विराट लड़कपन के टेढ़े मेढ़े रास्ते पर ही चल रहा था, लेकिन वह यह साफ समझ गया था कि हम दोनों पति पत्नी की खामोश जिंदगी में डॉक्टर के अलावा वही है जो थोड़ा बहुत बोल बात कर लेता था। विराट मुझे पटाने की लगातार कोशिश कर रहा था और मुझे भी इतने दिनों से कोई सुख नहीं मिला था, तो मैं भी उसकी तरफ खींची चली जा रही थी। हम दोनों काम से फ्री होने के बाद काफ़ी समय एक दूसरे के साथ बिताया करते थे, साथ बैठकर खाना खाया करते थे और धीरे धीरे एक दूसरे के करीब भी होते जा रहे थे। और मैं उससे प्यार करने लगी थी और मुझे पता था कि वह भी मुझसे प्यार करने लगा है, क्योंकि अब हमारे बीच का रिश्ता ऊंचाइयों की ओर चढ़ता जा रहा था। दिन गुजरते जा रहे थे और हमारे बीच की दूरियां घटती जा रही थीं। अब मुझे विराट की बातें और उसका बहाने बहाने से स्पर्श बहुत ही अच्छा लगने लगा था। वह मजाक मजाक में मुझे इधर उधर छू लेता था। वह शायद यह देखना चाहता था कि मेरे छूने से आंटी कैसे रिएक्ट करेंगी। कभी कभी अपने पति के बारे में सोचकर मैं काफ़ी उदास हो जाती थी और मेरी आंखों से आंसू आ जाते थे। मुझे इस वक्त में विराट ही मुझे संभालता था और मुझे प्यार से गले लगा लेता। हम दोनों अब साथ एक ही रूम में उठने बैठने लग गए थे और एक दूसरे में खो चुके थे। एक रोज की बात है, विराट बिल्कुल फुर्सत में था तो वह गीत गुनगुनाते हुए रसोई में आया और पीछे से मेरी दोनों आंखें बंद करके मेरे कानों में अपना मुंह लगाकर बोला, सुनीता आंटी, आज मैं आपका सारा काम करूंगा, आप इधर आओ और आराम से बैठ जाओ। वह धीरे धीरे से मेरे मुलायम गालों को दबाता हुआ और खुशबूदार बालों को सूंघता हुआ मुझे एक कुर्सी पर बिठाने लगा और मैं भी अब मस्ती में आ गई थी। मैं उठ गई और वह कुर्सी पर बैठ गया और मैं भी उसकी गोद में आसीन हो गई। हम दोनों कुछ पल ऐसे ही शांति से रहे और ना ही कुछ बोले, बस चुपचाप एक दूसरे को महसूस करते रहे। अभी पाँच मिनट बीते होंगे कि तभी किसी के खांसने की आवाज़ आई। हम दोनों चौंक गए और घबराकर मैं अपने आप को विराट से तुरंत अलग किया। हालांकि विराट की इच्छा नहीं थी कि वह मुझसे अलग हो, पर कुछ सोचकर वह मुझसे अलग हुआ और मुस्कुराता हुआ बाहर चला गया और वह बाहर जाकर बैठ गया।
और हमारे बीच के पलों को याद करके मुस्कुराने लगा। मैंने भी यह सब देख लिया था तो मैं उसके पास जाकर बैठ गई और उसके गाल पर एक हल्की सी चपत लगाकर और दूसरे गाल पर मीठा सा चुंबन देकर चली आई। इस पर विराट इस पर विराट बोला कि अरे आंटी, दूसरे गाल से इतनी क्या दुश्मनी है, वह भी तो चाहता है। इतना कहकर विराट अपनी जगह से खड़ा हो गया और मेरे बगल में आकर मेरे साथ काम करने लगा। फिर वह बार बार मुझे छू रहा था। उसके हर एक छुअन से मेरे बदन में तो जैसे बिजली दौड़ रही थी। मैं उसके स्पर्श से कितनी मस्त थी, यह बस मैं और मेरा प्यासा मन ही जानता था। मैं तो ऐसे अद्भुत अनुभव को तरस ही गई थी, मगर उस सुबह मेरे विराट ने मेरा सारा अधूरापन दूर कर दिया। ऐसा लग रहा था कि मानो कई महीनों बाद आज रेगिस्तान में बरसात हुई थी और जम के हुई थी। अब हम दोनों मुरझाए से बेड पर ही पड़े हुए थे कि तभी खांसने की आवाज़ दोबारा आने लगी और फिर मैं झट से किचन में गई और एक कप चाय लाकर विराट को देते हुई उस कमरे से बाहर निकल गई और अपने पति के कमरे तक पहुंच गई। तब तक विराट भी कपड़े पहनकर बाहर आया और खाना बनाने लगा। मैं अपने पति के पास बैठ गई और उनकी तबीयत के बारे में पूछने लगी। जब मैं काफ़ी देर तक भी पति के कमरे से बाहर नहीं निकली तो विराट को फिर से तड़पने लग गया। उसने जानबूझकर किचन में बर्तन गिराने शुरू कर दिए, मगर मैं उसके इशारे को सुनकर भी उसके पास नहीं गई। मैं अपने पति के हाथों और पैरों को सहला रही थी, पर मुझे ऐसा लग रहा था कि जैसे मैं विराट पैरों को सहला रही हूँ। मैं उसके साथ बिताए हुए पलों में खोती जा रही थी और अपने आप से बोल रही थी कि प्यार हमारे जीवन में बिल्कुल इसी तरह होना चाहिए। और सोच सोच कर मुझे बहुत ही गहरा आनंद और मेरे मन में गुदगुदाहट सी महसूस हो रही थी और मैं उस दिन बहुत ही खुश थी। लेकिन मैं इस बात से बिल्कुल ही बेखबर थी कि मैं अपने पति के साथ बैठी हुई हूँ। मेरे पति को मेरा यह बर्ताव बेहद अजीब लग रहा था। वह भी ये महसूस कर रहे थे कि मैं अचानक से बहुत ही खुश रहने लगी हूँ। मैं उनके पास भी नहीं लेटती थी और अगर लेटती भी तो बस दस पाँच मिनट तक ही। मैं नई नवेली दुल्हन सी बन चुकी थी। अब विराट भी, जो शुरू में उनसे कभी कभार एक सेकंड के लिए ही मिलता था, वह अब उनके हाथ पैर भी दबा रहा था और खाना भी खिला पिला रहा था। एक दिन रसोई में मैं काम कर रही थी कि तभी विराट ने आकर मुझे पीछे से अपनी बाहों में भर लिया और मुझको चूमने लगा। मैं भी उससे लिपट गई और हम दोनों एक दूसरे में तभी कुछ गिरने की आवाज़ आई और इस आवाज़ से हम दोनों चौंक कर एक दूसरे से अलग हुए और फिर हंसने लगे। विराट के प्यार को पाकर मैं बहुत खुश थी। मुझे अपनी जिंदगी जो एकदम नीरस सी लगने लगी थी, आज वही जिंदगी मुझको फूल सी और खुशियों से भरी लगने लगी थी।
मैं विराट का मेरे घर में आने को कुदरत के किसी करिश्मा की तरह मान चुकी थी। विराट को यहाँ आए पाँच महीने पूरा होने जा रहा था और मैं उससे मिलकर निखर सी गई थी। अब हमारा पूरा जीवन प्यार से भर चुका था। तो दोस्तों, हमारी कहानी आपको कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताएं। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, share और चैनल पर पहली बार आए हैं तो हमारे manmohak kahani चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।